नमस्कार, MP News पर आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं निधि। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को जल्द ही नया प्रदेश अध्यक्ष मिल सकता है, जल्द ही किसी नाम की घोषणा हो सकती है। इसी बारे में अधिक जानकारी के लिए आइए बात करते हैं हमारे संवाददाता संदीप से। संदीप, आपसे जानना चाहेंगे BJP में नए प्रदेश अध्यक्ष को लेकर किस तरह की गतिविधियां देखी जा रही है?
आ, बिल्कुल निधि, देखिए कि अभी तक जो है मध्य प्रदेश भाजपा के संगठन में जो है जिला अध्यक्ष चुनाव को लेकर जो है कवायद तेज थी और जैसे ही उसकी निर्वाचन प्रक्रिया पूरी हुई उसके बाद में अब आ, ये सवाल उठने लगा है सियासी गलियारों में कि आखिर कौन भाजपा का नया बॉस होगा, यानी कि कौन BJP की कमान संभालेगा, क्योंकि जल्द ही BJP के नए प्रदेश अध्यक्ष का ऐलान होना है और इसके लिए अब जो है सुगबुगाहट तेज हो गई। कह सकते हैं हम कि मध्य प्रदेश के सियासी गलियारों में यानी कि भाजपा महकमे में अब जो है नए प्रदेश अध्यक्ष को लेकर पूरी तरीके से घमासान शुरू हो गया है और तमाम दावेदार अब जो है प्रदेश अध्यक्ष के लिए अपने ताल भी ठोकने लगे हैं। तो इसे कह सकते हैं कि लगातार ये माना जा रहा है कि जिस तरीके से दिसंबर के पूरे महीने में जिला अध्यक्ष को एक घोषणा होने वाली है और उसके बाद ये माना जा रहा है कि जनवरी में यानी कि नए साल में भारतीय जनता पार्टी को नया प्रदेश अध्यक्ष मिल सकता है। जनवरी के दूसरे सप्ताह में BJP के नए प्रदेश अध्यक्ष का ऐलान हो सकता है और इसके लिए बाकायदा अब जो है भारतीय जनता पार्टी के जो आलाकमान है उन्होंने प्रभारियों को नियुक्त कर दिया गया है। तो कह सकते हैं कि अब जो है तमाम दावेदार सक्रिय हो गए हैं और BJP के प्रदेश कार्यालय में यानी कि राजधानी भोपाल में कई तरह की बैठकें हो रही है, रणनीतियां बन रही है और जो भी दावेदार हैं वो अपनी अपनी लॉबिंग करते हुए नजर आ रहे हैं निधि। तो साफ तौर पर हम कह सकते हैं कि अब जो है जिस तरीके से राकेश सिंह अभी तक BJP प्रदेश अध्यक्ष की कमान संभालते हुए आए हैं, उसके बाद में ये माना जा रहा है कि जिस तरीके से मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को करारी शिकस्त का सामना करना पड़ा और लोकसभा चुनाव में जो प्रदर्शन आया, तो दोनों ही चुनावों के परफॉर्मेंस के आधार पर बड़ी सूझबूझ के साथ BJP के आलाकमान को ये फैसला लेना है, BJP संगठन को ये फैसला लेना है, लेकिन फिलहाल इसके लिए घमासान शुरू हो चुका है।
जी, तो प्रदेश अध्यक्ष की चुनाव की तैयारियां अगर पार्टी ने पूरी कर ली है तो जाहिर सी बात है कई दावेदार इसमें कई सारे नाम यहाँ पर चल रहे हैं जिन पर चिंतन किया जा रहा है। तो कौन-कौन से ऐसे नाम हैं जो इस रेस में शामिल है?
निधि, देखिए कि ऐसे तो प्रदेश अध्यक्ष को लेकर कई तरह के नाम सामने आ रहे हैं, कई बड़े-बड़े दावेदार का नाम सामने आ रहा है, लेकिन सबसे पहली बात यह है कि प्रदेश अध्यक्ष नया होगा या फिर राकेश सिंह को ही वापस से रिपीट किया जाएगा। बड़ा सवाल ये भी सियासी गलियारे में बना हुआ है, चाहे हम विधानसभा चुनाव के परिणामों को ले लें या फिर लोकसभा चुनाव के परिणामों को। एक तरफ विधानसभा चुनाव में सत्ता गंवानी पड़ी भारतीय जनता पार्टी को, तो लोकसभा चुनाव की बात करें तो यहाँ पर राकेश सिंह के नेतृत्व में, क्योंकि उन्होंने इस चुनाव को लीड किया था और ऐसे में यहाँ से 29 में से 28 सीट जीती हुई है, तो दोनों ही एक परफॉर्मेंस में सत्ता गई और एक परफॉर्मेंस में बेहतर प्रदर्शन हुआ। तो इन प्रदर्शन के आधार पर ही यहाँ पर जो है BJP के प्रदेश अध्यक्ष का सिलेक्शन होना है। लेकिन अगर देखें संगठनात्मक ढांचे को पूरी तरीके से देखा जाए तो राकेश सिंह का कई जगह पर विरोध भी हो रहा है। कई नेता जो है बंद मुंह से जो है इशारों ही इशारों में राकेश सिंह का विरोध भी कर रहे हैं। लेकिन फिलहाल अगर दावेदारी की बात की जाए तो कई बड़े बड़े दावेदार जो है भारतीय जनता पार्टी में बताए जा रहे हैं और सबसे बड़ा जो नाम सामने आ रहा है फिलहाल यहाँ पर वो जो है पूर्व मंत्री नरोत्तम मिश्रा का साम, नाम सामने आ रहा है कि वो अगले प्रदेश अध्यक्ष हो सकते हैं।
जी।
वहीं दूसरी तरफ अगर बात करें कि दूसरे अन्य दावेदारों की, तो ऐसे में जो पूर्व गृह मंत्री जो हमारे रह चुके हैं सागर से भूपेंद्र सिंह, उनका नाम भी सामने आ रहा है, प्रभात झा का नाम सामने आ रहा है, BJP के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय का नाम भी सामने आ रहा है। तो ऐसे तमाम जो दावेदार हैं उनके नाम सामने आ रहा है। माना यह भी जा रहा है कि केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर को एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी के जो संगठन की जो कमान सौंपी जा सकती है। लेकिन अगर हम नरोत्तम मिश्रा की बात करें निधि, तो नरोत्तम मिश्रा जो राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह, उनके काफ़ी विश्वसनीय माने जाते हैं और उनका जो तालमेल है कई बड़े नेताओं से है, शिवराज सिंह चौहान के भी करीबी हैं वो, और BJP के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय के भी करीबी हैं और संगठन में एक बड़ी पैठ भी है, यानी कि भारतीय जनता पार्टी के मध्य प्रदेश में मैनेजर भी कहे जाते हैं।
और ये सभी पहलू काफी मायने रखते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो ऐसे में काफ़ी सियासत में काफ़ी सक्रिय भी हैं और संगठन को लेने की उन लेके चलने में उनकी काबिलियत भी है। तो ऐसे में ये माना जा रहा है कि सबसे आगे उनका नाम चल रहा है कि अगर राकेश सिंह रिपीट नहीं होते हैं तो नरोत्तम मिश्रा को जो है दावेदारी मिल सकती है। लेकिन अगर बात करें सागर से जो भूपेंद्र सिंह है वो भी बड़े दावेदार माने जा रहे हैं, क्योंकि गोपाल भार्गव उनके समर्थन में हैं। लेकिन यहाँ पर देखना होगा, क्योंकि अगर बात करें, क्योंकि पार्टी में सबको पूरे सियासी समीकरण को देखना पड़ता है, तो ऐसे में सागर से अगर बात करें तो गोपाल भार्गव को पहले ही नेता प्रतिपक्ष बनाया जा चुका है। तो ऐसे में गोपाल भार्गव अगर नेता प्रतिपक्ष है तो यहाँ पर जो है भूपेंद्र सिंह, उनकी दावेदारी कहीं ना कहीं कम पड़ती जा रही पड़, पड़ सकती है। लेकिन अगर गुजरात के अगर मॉडल की बात करें तो गुजरात में जिस तरीके से नरेंद्र मोदी गुजरात से प्रधानमंत्री है और अमित शाह राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, तो उस फॉर्मूले को अगर देखा जाए तो यहाँ पर भूपेंद्र सिंह को भी जो है भारतीय जनता पार्टी का बॉस बनाया जा सकता है। दूसरी अगर हम एक और बात करें कैलाश विजयवर्गीय की, चूँकि वो एक माहिर खिलाड़ी है सियासत के और संगठन संभालने की एक बड़ी उनके उन, उन्हें अनुभव है, क्योंकि जिस तरीके से देखा जाए कि भारतीय जनता पार्टी में जब मध्य प्रदेश सरकार में उन्होंने मंत्री पद छोड़कर जो है संगठन को संभाला और राष्ट्रीय संगठन पर वो नेतृत्व कर रहे हैं और बंगाल में प्रभारी भी है, और जिस तरीके से बंगाल में उन्होंने संगठन को संभाला, पार्टी को संभाला, उनके नेतृत्व में चुनाव हुआ और वहां पर जो परफॉर्मेंस किया, तो कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है क्योंकि मालवा मालवा में कैलाश विजयवर्गीय का एक बड़ा वर्चस्व माना जाता है और कैलाश विजयवर्गीय को मालवा का शेर भी कहा जाता है।
और एक कार्यकर्ताओं के उनके साथ एक बड़ी फौज भी है। तो कहीं ना कहीं केंद्रीय जो संगठन है उनमें भी उनकी पैठ है, अमित शाह से काफ़ी अच्छे संपर्क है, बड़े नेताओं का जो है उनके उनका उनका साथ है। तो कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि कैलाश विजयवर्गीय को भी इसकी जिम्मेदारी मिल सकती है। प्रभात झा भी यहाँ पर दावेदारी करते हुए नजर आ चुकी वो अभी जो है राष्ट्रीय उपाध्यक्ष है, लेकिन यहाँ पर माना जा रहा है कि प्रभात झा को भी संगठन की कमान सौंपी जा सकती है। केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर का भी नाम सामने आ रहा है, लेकिन फिलहाल अगर बात करें यहाँ पर तो शिवराज सिंह चौहान मौन बैठे हुए हैं। शिवराज सिंह चौहान ने अपने पत्ते नहीं खोले हैं, तो ऐसे में माना जा रहा है कि शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर की जो भूमिका होगी वह BJP के प्रदेश अध्यक्ष चुनने में काफ़ी मायने रखेगी और जब वो अपने पत्ते खोलेंगे उसके बाद ही ये तय हो सकेगा कि आखिर किसे जो है प्रदेश BJP के प्रदेश अध्यक्ष की कमान मिल सकती है। लेकिन फिलहाल जो है दावेदारों ने अपनी दावेदारी तेज कर दी है और चुनाव को लेकर जो है अब पूरी तरीके से घमासान छिड़ चुका है। लेकिन ये भी तय है कि नए साल में नया प्रदेश अध्यक्ष मिलेगा या एक बड़ा सवाल ये भी है कि क्या इन अनुभवों के आधार पर राकेश सिंह की पुनरावृत्ति होगी या फिर नया जो है प्रदेश अध्यक्ष। लेकिन जो अगर बात करें प्रदेश की जनता है और कार्यकर्ता है भारतीय जनता पार्टी के, उनमें भी काफ़ी बेसब्री बनी हुई है कि आखिर उनका नया प्रदेश अध्यक्ष कौन होगा।
जी, तो कुल मिलाकर अगर देखें तो पार्टी में, पार्टी ने चुनाव की तैयारियां पूरी कर ली है, लेकिन गतिविधियां पूरी तरह से तेजी पर है। सभी सभी जितने भी दावेदार हैं उन्होंने भी अपनी सक्रियता बढ़ा दी है। अब देखने वाली बात होगी कि जनवरी के दूसरे हफ्ते में जो बड़ा ऐलान होने वाला है उसमें किसका नाम सामने आता है, कौन है वो जो बाजी मार ले जाता है प्रदेश अध्यक्ष की। संदीप जी, इन तमाम जानकारियों के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। MP News पर खबरों का सिलसिला लगातार जारी है। एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News टीवी के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।